नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल Agristudy पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे NABARD Grade A exam के बारे में। नाबार्ड agriculture वालों के लिए बहुत ही पॉपुलर एक जॉब अपॉर्चुनिटी है, जिसमें अच्छा सैलरी और रिस्पेक्ट मिलता है। इस वीडियो में हम नाबार्ड एग्जाम के बारे में पूरा जानकारी लेंगे, कैसे आप एक ऑफिसर बन सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि आप एग्जाम के प्रिपरेशन कैसे करेंगे। इसके लिए ओलिवबोर्ड आपके लिए लाया है अपना खुद का नाबार्ड कोर्स और प्रैक्टिस टेस्ट। ओलिवबोर्ड बहुत ही पॉपुलर एक प्लेटफॉर्म है जहां पे आप बैंकिंग एग्जाम के बारे में जानकारी ले सकते हैं। Live group session, course material, online test series, ये सब आपको प्रोवाइड किया जाएगा। डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, वहां से आप ज़रूर इसको चेकआउट करिए। Grade A assistant manager post के लिए आपका एजुकेशनल क्राइटेरिया क्या होना चाहिए? अगर आप assistant manager grade A R D B S general post के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से किसी भी सब्जेक्ट में, और आपके पास मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए। अगर आप S C S T P W D candidate है तो आपके पास 45% मार्क्स होना चाहिए। अगर आप assistant manager in grade A R D B S general agriculture post के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके पास बैचलर डिग्री इन agriculture होना चाहिए। आपके पास मिनिमम 50% मार्क्स रिक्वायर्ड होगा कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। अगर आप S T P W D candidate हैं तो आपके पास 45% मार्क्स चाहिए। अगर आपके पास post graduate degree in agriculture है या फिर सॉइल साइंस एग्रोनॉमी में मास्टर्स डिग्री है मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, तब आप अप्लाई कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट जो क्राइटेरिया, एज लिमिट क्या होता है। इस जॉब के लिए आपका मिनिमम एज होना चाहिए 21 इयर्स और मैक्सिमम एज होता है 30 इयर्स, लेकिन इसमें कुछ एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है। S C S T candidate को 5 साल की age relaxation, other backward classes को 3 साल की एज रिलैक्सेशन, एक्स सर्विसमैन के लिए 5 साल की एज रिलैक्सेशन और पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए 10 साल की एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है। अब हम बात करते हैं NABARD grade A assistant manager post की सैलरी के बारे में। बेसिक पे होता है लगभग 28,150 पर मंथ। इसके साथ बहुत सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, अलाउंसेस और पार्क्स दिया जाता है। NABARD Grade A ऑफिसर का initial monthly gross in hand salary लगभग 62,600 के आसपास होता है। अब हम बात कर लेते हैं NABARD Grade A का एग्जाम पैटर्न क्या रहता है। NABARD Grade A तीन फेज में कंडक्ट किया जाता है। सबसे पहला वाला होता है फेज़ वन, उसके बाद क्वालिफाइड स्टूडेंट फेज़ टू से गुजरते हैं और फेज़ टू में क्वालिफाइड स्टूडेंट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। सबसे पहले आता है फेज़ वन, ये प्रिलिमिनरी एग्जाम है।
और ये ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है जिसमें सात टेस्ट आपको देना पड़ता है। English language, reasoning, quantitative aptitude, general awareness, computer knowledge, economic and social issues, agriculture and rural development. ये सब टेस्ट में अलग अलग मार्क्स अलॉटेड किया गया है जिसको कुल मिला के टोटल 200 मार्क्स होता है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स अलॉटेड है। टोटल इसमें 200 क्वेश्चन होता है जिसमें आपको मैक्सिमम 200 मार्क्स दिया जाता है और इसके लिए आपका टोटल टाइम ड्यूरेशन होता है दो घंटे यानी कि 120 मिनट्स। इसमें हर एक जो एग्ज़ाम होता है यानी कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग एबिलिटी, हर एक टेस्ट का अलग-अलग सेक्शनल कट ऑफ होता है और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहता है। आपका किसी भी रॉन्ग आंसर के लिए वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होगा। फेज़ वन कंप्लीट हो जाने के बाद आपका फेज़ टू एग्ज़ाम होगा। फेज़ टू भी एक ऑनलाइन टेस्ट होता है जिसमें दो पेपर रहता है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन एक ऑनलाइन डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होता है जिसमें आपका इंग्लिश लैंग्वेज पे प्रोफिशिएंसी चेक किया जाता है। इसमें टोटल मार्क्स रहता है हंड्रेड। इसको सॉल्व करने के लिए आपको टोटल नाइन्टी मिनट्स टाइम दिया जाता है। इसके बाद आता है फेज़ टू का पेपर टू। ये भी एक ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है। जनरल पोस्ट के लिए फेज़ टू पेपर टू में economic and social issues, agriculture and rural development में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फेज़ टू में आपको टोटल जो कट ऑफ मार्क्स होता है उसके साथ साथ हर एक पेपर में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाना पड़ेगा, तभी आपको इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। ऑब्जेक्टिव टेस्ट में हर एक रॉन्ग आंसर के लिए आपका one by fourth marks deduct हो जाएगा। NABARD grade A phase two exam qualify करने के बाद आपको NABARD grade A personal interview के लिए बुलाया जाएगा। Personal interview round total 25 marks का होता है। मेंस एग्जाम के मार्क्स और इंटरव्यू के मार्क्स एक साथ कंबाइन करके उसके बाद जो फाइनल लिस्ट है वो प्रिपेयर किया जाता है। दोस्तों ये था NABARD Grade A के बारे में टोटल डिस्कशन। इसके बाद हम नाबार्ड ग्रेड बी के बारे में भी एक टोटल डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए।